मैं अपने पाप से छुटकारा पालूं। लेकि उसके बावजुद भी यहाँ परवित्र आत्मा से भरकर अरादना करने वाले लोग भी मौझुद है। अपने शीवन में अनुबव करता है। परमेश्वर के वजन के आधार पर चीने वाले हर एक व्यक्ति वेज़ादना परमेश्वर के वचन के मुदाबिक परमेश्वर की उपास्तना करने वाले मनुष्यें। अवर के परिश्वर के परिश्वर के वर्दान यूही दान में बिल जाता है। लेकिन हम में हम पापी मनुष्य लोग परिश्वर को पापी मनुष्य को पुईत्रात्मा की उपस्रिदिया उसकी सामर्थ को अनुबो नहीं कर पाता। व्यक्ति को पाप में जीने वाला मनुष्य को पुईत्रात्मा की सामर्थ की अवेश्वर करना चाहते हैं आव एक्ति पिताव पुत्र परिशुत आटमा उंडे दामत इस नाने मेल कुगई खोव यक्ति पिताव पुत्र और पुत्र आत्मा के नाम से बप्तिस्मा लेना है करतावा एसी कृस्तु ने देवावन अंगियर की गई प्रवीश मसी को अपना परमेश्वन करके स्विकार करना है और अपने हिर्दे से पूरे रिती से विश्वास करना है और अपने जीम से अंगिकार करना है प्रवीश मसी हमारे पापों के लिए कलवरी क्रूस पर मर गया करके विश्वास करना है तब जाकर हमको हमारे पापों से छुटकारा मिल सकता है आपके अपने पापों से छुटाने के लिए इस दुनिया में एक ही व्यक्ति से हो सकता है जो मैं आपको बता रहा हूँ कि आपको समझ में आ रहा है कि आप समझ रहे हैं इस बात को यदि आप इस बात को समझने ते एक बार सोरदार हललुया बोलेंगे अललुया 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 अपने दिन्ने रेची के नमेंगी लोगत लोरी मानिशेर मातर में साथ क्यों यदि आपको उससे बचाए जाना है तो इस दुनिया में एक ही व्यक्ति है जो आपको बचा सकता है वो कौन है मैं आपको बताना चाहता हूँ वो प्रभी इश्य मसी है बीते रात के दिन में परमेश्व के दास लोग ने आपर परचार किया उन्होंने बताया स्मस्च रूप से कि प्रभी इश्य मसी दुनिया में कैसे था वो इश्वर के स्वरूप में था उसका समध्य पिदा के साथ लगा हुआ था जो मनुष्य को उसने अपने हाथों से रचा था जब वो मनुष्य पाप में फस गया तो उसको उसके पाप से छुडाने के लिए वो अपने इश्वर रत्व को पुर रिती से त्याग कर वो अपने इश्वर रत्व को छोड़ करके उसने दास का रूप को हासिल किया उस दास के रूप को हासिल करके इस प्रिद्वी में वो मनुष्य का रूप लेकर आया कारण यह है कि वो हमको आपको हमारे पापों से छुडाने के लिए आप जानते हैं कि क्यों प्रभीश मसी इस दुनिया में भाई जाने वाले हर एक पापी को छुडाने के लिए वो अपना घून इसलिए बहाया है ताकि हम मनुष्य जो इस प्रित्वी पर पाप में फसे हैं उसके द्वारा बचाए जा सके लेकिन यूहन ना के लिए लिखा हुआ है सूसा मचार में वहां यूहन ना बदिस वादा ता इस प्रगास से कहता है वहां पर प्रवीश मसी को देखने के बाद यूहन ना इस पकार से पुगार कर कहता है देखो यह परमेश्वर का मेंबना है जो जगत का पाप उठा ले जाता है वह एक किसी चोटे से गाउप के लोगों को पाप से छुड़ाने के लिए मेंबना बन कर नहीं आया एक राच्य के पाप को छुड़ाने के लिए उसने मेंबना का रूप नहीं धरन किया जिसको परमेश्वर ने अपने लोगों के लिए अपने लोगों को चुण कर अलग किया जो इस्राइली लोग है उनको उनके पाप से छुड़ाने के लिए नहीं आया लेकिन इस दुनिया में पाइजाने वाले हर एक एक व्यक्ति को उसके पाप से छुड़ाने के लिए उसने मेंबने का रूप को धारन किया वही परमेश्वर है जो आपको आपके पापों से छुड़ा सकता है हमारे पापों को प्रमेश मसीर ने कल्वरी क्रूस पर उठा लिया जैसे हम जानवरों को मारते बीटते हैं उस परकार से उसने हमारे लिए ताड़ना को सहा महापुरोहित लोग राजा हिरोदेश पिलातूस सब कोई का विश्रित करने के माद भी उस व्यक्ति में किसी भी प्रगार का पाप नहीं पाया जाने वाला एक व्यक्ति उस पाप हिन व्यक्ति को उस क्रूस पर बलीदान करके चड़ा दिया भाई सक्ताओं के द्वारा प्रमेश्र के वचन में लिखा गया है कि क्रूस की प्रित्यू क्या है वो कारण ये है कि प्रवीश्य मसी इस प्रित्वी पर हमारे और आप के लिए मरने के लिए आया क्या आप इस बात को विश्वास करते हैं कि हमारे बापों के लिए प्रवीश्य मसी मारा गया आपके माता पिता आपके बाप से छुडा नहीं सकते हैं आपके दोस्तों लोग आपके बापों से आपको छुडा नहीं सकते बेत्व मित्रादी गल को वरेना अधिगारी गल को उनने पापत दिल निरिश्पान गड़ी अदिल्या आपके बाप रसास्य करने वाले लोग ये आपके बंदूमित्रा जी जो आपके आडोस-ब्रोस में रहते हैं वे लोग आपके आपको पापों से नहीं छुडा सकते ने पापत दिल निरिश्पान गड़ी